मित्रों, आप सभी का इस सत्र में स्वागत है। जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, आज हमारा टॉपिक है भारतीय नृत्य विधाएँ। भारतीय नृत्य विधाएँ से आशय भारतीय जो नृत्य शैलियाँ हैं, ठीक है, चाहे आप भरतनाट्यम की बात करें या फिर और भी कई सारी शैलियाँ हैं नृत्य की, उस पर हम चर्चा करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे उन विविधताओं को जो हमारे देश में समाहित हैं और हमारे चारों ओर फैली हुई हैं और जिनसे हम अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं। हमारा प्रयास जो है इस श्रृंखला के माध्यम से उन सभी विविधताओं को, उन सभी नृत्य रूपों को आप सभी के सामने प्रस्तुत करना, ताकि आप सभी जानकारियाँ तो जुटा सकें ही, साथ ही जो अभ्यर्थीगण हैं, जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी यह वीडियो लाभकारी, हितकारी, ज्ञानवर्धक जानकारी से परिपूर्ण सिद्ध हो। और ख़ासकर आज जो हम इस सत्र की शुरुआत कर रहे हैं, शनैः शनैः यह श्रृंखला आगे बढ़ती रहेगी। आज ये पहला सत्र है, फिर दूसरा सत्र, फिर तीसरा सत्र, ऐसे ही बढ़ती रहेगी। आज बस एक छोटा सा संक्षिप्त परिचय भारतीय नृत्य विधाओं के, के बारे में आप सभी के सामने रखना, रखने जा रहा हूँ। और साथ ही एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है कि जो भी जानकारियाँ हैं वो जितने भी अभ्यर्थी हैं, चाहे वो Upsc की तैयारी करते हों अर्थात सिविल सेवा की तैयारी करते हों या फिर स्टेट लेवल पर किसी भी अन्य एग्जाम की तैयारी करते हो, उनके लिए निस्संदेह उपयोगी होगी। हमारा प्रयास रहेगा कि आप अधिक से अधिक जानकारी जुटा सकें। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और शुरू करते हैं भारतीय नृत्य विधाएँ। ठीक है, तो भारतीय नृत्य विधाओं के बारे में हम जानकारी कलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो अगले स्लाइड में लेते हैं नाट्य। जो स्वयं में नाट्य, देखिए सबसे बड़ी बात है कि हम पहले जानने का प्रयास करेंगे कि नाट्य क्या है। तो नाट्य जो है वो स्वयं में नृत्य, नाटक एवं संगीत का मिश्रण है। कोई भी नाट्य हो, है ना, मतलब नाट्य जो है अगर नृत्य नहीं होगा, नाटक नहीं होगा, ड्रामा ड्रामा नहीं होगा या फिर संगीत नहीं होगा तो परिपूर्ण नहीं हो सकता है। ठीक है, नाट्य जो है आ, मैं इस चर्चा कर दूं कि भारत जो मत यहाँ जो है कि भरत के नाट्य शास्त्र में वर्णित है कि सभी जब जब सभी देवताओं ने भगवान ब्रह्मा से मनोविरोध के एक साधन की रचना की, प्रार्थना की, अनुनय की, तो उन्होंने चारों वेदों के कुछ पहलुओं को मिलाकर नाट्य वेद नाम के पांचवें वेद की सृष्टि की। और नाट्य के बारे में बता दिया किस किस का मिश्रण है आप सभी को। और देखिए इसमें समाहित तत्व क्या है, देखिए नाट्य में जो है वो कौन कौन से एलिमेंट्स शामिल हैं। तो समा इसमें तत्व की बात करूं तो देखो ऋग्वेद से इसमें पथ्य लिया गया है। ठीक है, आप ऋग्वेद के बारे में जानते ही हैं, बताने की उतनी आवश्यकता मैं नहीं समझता हूं क्योंकि आप प्रायः सभी जानते हैं कि वेद कितने हैं, है ना। ऋग्वेद जो है सबसे पुराना वेद है हमारा। ठीक है, यजुर्वेद से अभिनय लिया गया है, इसमें नाट्य में भंगिमाएं ली गई हैं, है ना। भंगिमा जानते हैं आप लोग, सामवेद से संगीत लिया गया है और अथर्ववेद से ना रस लिया गया है बच्चों, भाव लिया गया है, है ना। तो इन सभी से बन के तैयार हुआ है हमारा नाट्य स्वरूप जो है, नृत्य विधाएं जो हैं, ठीक है। अब देखिए कि नृत्य का जो प्रथम औपचारिक उल्लेख है, है ना, जो फॉर्मल जो उल्लेख है, जो मेंशन किया गया है, वो भरत मुनि की प्रसिद्ध जो कृति है, भरत मुनि ने जो अपनी प्रसिद्ध रचना लिखी है उसका नाम है नाट्यशास्त्र, उसमें इसका वर्णन किया गया है, ठीक। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी इसे स्मरण में रखेंगे, ध्यान में रखेंगे इसको। अब देखिए कि नाट्यशास्त्र की अगर हम बात करें तो नाट्यशास्त्र में आखिर क्या है। अब मैंने जिक्र किया तो आप सभी सोच रहे होंगे कि नाट्यशास्त्र में आखिर क्या है। तो इस शास्त्र में भारतीय शास्त्रीय नृत्य के विभिन्न पहलुओं पर सर्वाधिक, सबसे अधिक विविध, मल्टी डायमेंशनल है ना, विविध रूप से चर्चा की गई है, इंटरेस्टिंग चर्चा की गई है। आप पढ़ेंगे तो बिल्कुल भाव विभोर हो जाएंगे, है ना। आप ये जानकारी आप तक अच्छे तरीके से पहुंच पाएगी। अगर इस कृति का अर्थात इस रचना का, रचना कौन सी, नाट्यशास्त्र की, तो नाट्यशास्त्र का जो संकलन काल है, मतलब जो बना जो है, देखो किसी ग्रंथ को, कोई ग्रंथ जो तैयार होता है ना, वो मिनटों में तैयार नहीं होता, वर्षों की मेहनत लग जाती है। तो संकलन काल का जो समय है इस नाट्यशास्त्र का, वो 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी के बीच है, है ना। 200 ईसा पूर्व बच्चों आप जाओ, अभी देखो कितना है, अभी 2022 है, ये ईसा पूर्व की बात है, है ना। तो 200 ईसा पूर्व से 200 मतलब 2000 साल से ज़्यादा हो गए बच्चों, है ना। उस समय से इसकी रचना कम, इसका कंपाइलेशन स्टार्ट हुआ था। इसमें देखो बच्चों, इस नाट्यशास्त्र में तकनीकों, मुद्राओं, भावों, आभूषणों एवं यहाँ तक कि दर्शकों के बारे में भी विस्तृत जोर दिया गया है ना, उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। उसके बाद आप देखो कि भरत मुनि ने जो है वो ना नृत्य को ना एक पूर्ण कला की संज्ञा दी है। उन्होंने कहा है कि नृत्य जो है वो कंप्लीट आर्ट है, है ना, कोई सामान्य सी कला यह नहीं है। अब देखो कि नृत्य जो है ना, नृत्य का जो डायमेंशन है, नृत्य का जो एरिया है, नृत्य का जो क्षेत्र है, उसमें क्या क्या आते हैं बाबू? उसमें नृत्य के क्षेत्र में बच्चों आते हैं संगीत आते हैं, है ना, शिल्प कला आती है, काव्य आते हैं, नाटक आते हैं, ये सब समाहित हैं, है ना। तो इस सबको हम समझेंगे। देखो पॉइंट वाइज बताया गया है कि आप तक ना हमारी बातें आसानी से पहुंच पाएँ, इसलिए हमारी जो टीम है उन्होंने ये पूरा पॉइंट वाइज तैयार किया आपके लिए। अब देखिए कि नृत्य के जो रूप हैं, है ना, अब बात करते हैं नृत्य के रूप की। तो नृत्य हम जो भी हमारे पास जानकारी है उसका माध्यम है नाट्यशास्त्र। तो हम नाट्यशास्त्र के हिसाब से समझेंगे। अब नाट्यशास्त्र क्या कहता है? नाट्यशास्त्र कहता है कि भारतीय शास्त्रीय नृत्य के दो ही आधारभूत स्वरूप हैं, है ना। इन दोनों आधारभूत स्वरूप को देखते हैं। देखो पहला है लास्य है बच्चों। लास्य में क्या है? इस स्वरूप में लालित्य, भाव, रस एवं अभिनय शामिल हैं। अब देखो आप, कला का यह जो स्वरूप है ना, वो नृत्य की नारी सुलभ विशेषताओं का प्रतीक है। यहाँ पे हाईलाइट किया गया, देखो यहाँ पे अंडरलाइन कर दिया गया आपके लिए। उम्मीद करता हूँ आप समझेंगे इसे। और इसका जो दो आधारभूत स्वरूप में मैंने एक का चर्चा किया लास्य का, दूसरा देखो आप तांडव है। तांडव क्या है? यह नृत्य की नर अभिमुखताओं का स्वरूप है, है ना। तांडव में नर अभिमुखताओं को दिखाया गया है, ठीक। तो क्या है, आप इसे समझ जाओगे, तांडव में नर अभिमुखताएं प्रधान होती हैं और इसमें जो है लय एवं गति पर अधिक जोर दिया गया है, ठीक है, मूवमेंट पर, है ना, लय देखा गया है, मूवमेंट पे जोर दिया गया है। हर एक ना, हर एक जो स्वरूप है ना, उसकी कुछ ना कुछ विशेषताएं होती हैं, कुछ ना कुछ तरीके से यह इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक, ठीक है बच्चों। हाँ, अब फिर देखिए यहाँ पे कि नृत्य पर ना नंदिकेश्वर के प्रसिद्ध जो ग्रंथ हैं अभिनय दर्पण, उसके अनुसार कोई भी जो अभिनय है वो तीन आधारभूत तत्वों में डिवाइडेड है, विभाजित है, है ना। तीन आधारभूत तत्व हैं, याद रखना आप, ठीक है। नंदिकेश्वर ने जो ग्रंथ लिखा है, रचना की है अभिनय दर्पण, वो कहता है कि अभिनय जो है वो तीन आधारभूत तत्वों में विभाजित है। पहला है नृत्य, नृत्य है पहला। इसका जो नृत्य जो है बच्चों, इसका जो संदर्भ है ना, ये लयबद्ध रूप से किए जाने वाले नृत्य के आधारभूत पद संचालनों से है, जिनमें किसी अभिव्यक्ति या मनुद-, मनोदशा इसका समावेश नहीं किया गया है, ठीक है। तो आप समझो इसका संदर्भ जो है वो लयबद्ध रूप से नृत्य के आधारभूत पद संचालनों से, पद मतलब पैर है ना, पैर के संचालन जो होते हैं, पैर को हम थिरकाते हैं, ठीक है। अगले स्लाइड पर चलते हैं बच्चे, ठीक है। इसमें देखो बच्चों कि किसी अभिव्यक्ति या मनोदशा का आ, समावेश नहीं है, है ना। अभिव्यक्ति या मनोदशा को इसमें समाहित नहीं किया गया है, जैसा कि मैंने मेंशन किया, ठीक है, आप सभी के सामने। दूसरा है बच्चों नाट्य। नाट्य में देखो इसका आशय क्या है, इसका संदर्भ क्या है, इसका संदर्भ है नाटकीय निरूपणों से है, ठीक है। इसमें क्या है, नृत्य प्रस्तुति के माध्यम से विस्तृत कथा का निरूपण, विस्तृत कथा को रिप्रेजेंट किया जाता है किस तरह से, तो नृत्य प्रस्तुति के माध्यम से, ठीक है। तीसरा है बच्चों नृत्य। इसमें इसका जो आशय है ना, ये नर्तन के माध्यम से वर्णित रस तथा भावों से है।
और इसमें बच्चों मूक अभिनय तथा मुद्राओं सहित नर्तन में प्रयुक्त अभिव्यक्ति की विभिन्न विधाओं का जो है वो समावेश है इसमें, ठीक है। तो ये तीन जो है हमारे पास इसके वर्णन है, रूप है, जैसा कि इसमें मतलब ग्रंथ में बताया गया है, ठीक है। चलिए, तो आज हमारा जो ध्येय था, मेन जो मोटो था कि संक्षिप्त परिचय आप सभी के सामने रखा जाए। अब देखिए इसके बाद जो शनै शनै हमारी श्रृंखला आगे बढ़ती जाएगी उसमें हम इसके बारे में और भी जानकारी आप सभी के सामने प्रस्तुत करेंगे, जो कि निस्संदेह आप सभी के लिए लाभकारी सिद्ध होगी और आप सभी महसूस करेंगे कि ज़रूरी भी है। जैसे कि देखो मैंने बताया भरतनाट्यम के बारे में चर्चा करेंगे, कुचिपुड़ी के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है, कथकली है और भी कई सारे हैं, जैसे कि मोहिनीअट्टम है, ठीक है ना, इस सब के बारे में चर्चा की जाएगी। इन सभी नृत्य स्वरूपों के बारे में, नृत्य कलाओं के बारे में चर्चा की जाएगी। तो मिलते हैं बच्चों अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।